Welcome to new lesson. इस लेसन में हम डिस्प्ले एड बना के देखेंगे फ्रॉम स्टार्ट टू स्क्रैच, ठीक है। और हम ये जो डिस्प्ले एड बनाएंगे इसके अंदर हम तीन एड ग्रुप बनाएंगे। एक एड ग्रुप हम जो बनाएंगे वो उसके अंदर हम टारगेटिंग करेंगे बेस्ड ऑन टॉपिक। दूसरे एड ग्रुप के अंदर हम टारगेटिंग करेंगे बेस्ड ऑन प्लेसमेंट, और तीसरे एड ग्रुप के अंदर हम टारगेट करेंगे बेस्ड ऑन कस्टम इंटेंट, ठीक है। तो ये हम तीन एड ग्रुप बनाएंगे और ये हम बनाएंगे फॉर से हम बेच रहे हैं प्रोटीन, है ना, तो ये हम उसके लिए बनाएंगे, राइट। और हम इसके लिए यूज करेंगे डिस्प्ले ads, आई मीन हम, uh, रिस्पॉन्सिव ads यूज नहीं करेंगे, हम डिस्प्ले बैनर्स यूज करेंगे इसके लिए, ठीक है जी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैं अपने एडवर्ड, uh, अकाउंट के अंदर हूँ, मैं सीधे प्लस करता हूँ, देन मैं करता हूँ new campaign, then, uh, create a campaign without a goal, और देन मैं लूंगा यहाँ से डिस्प्ले। और अगेन डिस्प्ले कैंपेन्स जो हैं वो दो टाइप्स के होते हैं। एक है स्टैंडर्ड डिस्प्ले कैंपेन जिसके अंदर आपको हर जगह बैनर नजर आते हैं, और दूसरा होता है जीमेल कैंपेन। जीमेल कैंपेन कौन से होते हैं? जिसमें जीमेल ads नजर आती हैं प्रमोशन टैब के अंदर, जीमेल के अंदर। तो हम यूज कर रहे हैं अभी स्टैंडर्ड डिस्प्ले कैंपेन, जीमेल हम बाद में बना के देखेंगे। तो हमने लिया स्टैंडर्ड डिस्प्ले, यहाँ पे आपको कुछ नहीं डालना और आपको करना है कंटिन्यू, और यहाँ पे आपको कैंपेन का नाम लिखना है। तो इसमें हम बेच रहे हैं प्रोटीन, तो मैं यहाँ पे इसका नाम लिख देता हूँ प्रोटीन। और, अ, सेम मैं टारगेटिंग कर रहा हूँ, मैं दिल्ली में बेचना चाहता हूँ तो मैं ले लेता हूँ दिल्ली, यहाँ से कर देता हूँ टारगेट, और मैं ऑल लैंग्वेजेस को लेता हूँ यहाँ पे। और बिडिंग जो आपने पहले पढ़े थे बिडिंग के वही ऑप्शन है, तो यहाँ पे मैं करता हूँ सेलेक्ट बिड डायरेक्टली। और, अ, देखो यहाँ पे एक आपके पास ऑप्शन है, बाकी सारे सेम ऑप्शन है, दो नए ऑप्शन है। एक नया ऑप्शन है आपके पास दैट इज व्यूएबल सीपीएम, कि आपकी एड हजार बार लोगों को दिखे उसके लिए आप कितने पैसे देना चाहते हो, राइट। तो मैं लेता हूं व्यूएबल सीपीएम। बजट आप दिन में कितने पैसे खर्च करना चाहते हो, मैंने लिया हजार रुपए। डिलीवरी मेथड हम स्टैंडर्ड रखेंगे। एक्सेलरेटेड में क्या होगा, गूगल आपकी एड जल्दी से खत्म कर देता है, आपके सारे पैसे जल्दी खर्च कर देता है। Then ad rotation, ad rotation मतलब सपोज करो मैंने एक कैंपेन बनाया, उस कैंपेन के अंदर दस ads हैं, तो गूगल उन दस ads को कैसे रोटेट करे। अगर आप पहला ऑप्शन लोगे दैट इज ऑप्टिमाइज, तो गूगल क्या करेगा, गूगल जो आपकी ads हैं।
उनको उसमें से जो बेस्ट परफॉर्मिंग एड होगी अकॉर्डिंग टू गूगल, गूगल उसे आपको ज्यादा दिखाएगा, उसे ऑप्टिमाइज करेगा। दूसरा ऑप्शन है डू नॉट ऑप्टिमाइज, मतलब गूगल सारी ads को बराबर दिखाएगा और आप देन डिसाइड कर सकते हो कि किस एड को रखना है किसको नहीं रखना। मैं करता हूं डू नॉट ऑप्टिमाइज। देन मैं करता हूं एड शेड्यूल, हमें कुछ शेड्यूल करना नहीं है तो मैं उसको ऐसे ही छोड़ दूंगा। देन तीसरा ऑप्शन है स्टार्ट एंड एंड डेट, तो जो भी स्टार्ट डेट है और जो भी एंड डेट है वो मैं यहां से सेलेक्ट कर सकता हूं। देन आफ्टर दिस डिवाइसेस, आप किन डिवाइसेस पे सेलेक्ट करना चाहते हो एड, यहाँ पे दो ऑप्शन है, पहला शो ऑन ऑल डिवाइसेस, दूसरा set specific targeting for devices. से मैं बस कंप्यूटर पे ऐड दिखाना चाहता हूं तो मोबाइल फोन और टैबलेट मैं यहाँ से हटा दूंगा। से मैं कंप्यूटर और मोबाइल फोन पे दिखाना चाहता हूं, मैं दोनों को सेलेक्ट कर लूंगा। अगर मैं टैबलेट पे भी दिखाना चाहता हूं, टैबलेट को भी सेलेक्ट कर लूंगा। और देन मैं ऑपरेटिंग सिस्टम ये भी सेलेक्ट कर सकता हूं। डिवाइस मॉडल, आप पर्टिकुलर फोन भी सेलेक्ट कर सकते हो जिस पे आप ऐड दिखाना चाहते हो। इन केस अगर ये सेंस बनाता है तो आप कर सकते हो, नहीं तो कोई जरूरत नहीं है। फ्रीक्वेंसी कैपिंग, आपकी एड आपकी ऑडियंस को एक एड कितनी बार दिखे, इसमें दो ऑप्शन है। पहला option let Google ads optimize, मतलब गूगल खुद ऑप्टिमाइज करेगा। दूसरा आप लिमिट सेट कर सकते हो। तो सपोज आप चाहते हो आपकी एक एड पर डे 10 बार से ज्यादा ना दिखे, है ना, तो limit impressions for each ad to 10 per day, है ना, एक दिन में 10 बार से ज्यादा आपकी एड नहीं दिखेगी अगर आप ऐसा करना चाहते हो। हम पहला ऑप्शन ले लेते हैं let Google optimize. Campaign URL option आपको पता है क्या होता है, यहाँ पे हमें कुछ सेट नहीं करना है। डायनामिक ads, अगर हम रन कर रहे होते shopping ads, shopping dynamic remarketing, तो वहां पे हम डायनामिक ads यूज करते। यहाँ पे हम शॉपिंग uh, के डिस्प्ले एड नहीं बना रहे तो यहाँ पे हम डायनामिक एड यूज नहीं करेंगे। देन कन्वर्जन, ये जो आप एड बना रहे हो, ये जो आप डिस्प्ले एड बना रहे हो, ये किस चीज के लिए आप, आपका कन्वर्जन गोल क्या है, आपको वो सेलेक्ट करना है, है ना। तो इसके पहले हमने कन्वर्जन्स बनाए थे, तो वो जाके मैं कन्वर्जन जो भी जिस कन्वर्जन के लिए भी ये मैं एड ऑप्टिमाइज करना चाहता हूं वो कन्वर्जन मैं यहां से जाके सेलेक्ट कर लूंगा, ठीक है। इसके लिए जरूरी है कि पहले आपने ये कन्वर्जन इवेंट बनाए हो। हमने पहले लेसन में सीखा था कन्वर्जन इवेंट बनाना, प्लस हमने गूगल से इंपोर्ट करना भी सीखा, तो, तो ये वही कन्वर्जन है। कंटेंट एक्सक्लूजन्स, आप चाहो तो कुछ कंटेंट यहां से एक्सक्लूड भी कर सकते हो। देन एड ग्रुप का नाम, है ना, ये जो पहला एड ग्रुप मैं बना रहा हूं इसमें मैं टारगेट कर रहा हूं बेस्ड ऑन टॉपिक्स, तो इसको मैं लिख देता हूं टॉपिक्स। टारगेटिंग, देखो ऑटोमेटिक टारगेटिंग है, आपको करना है स्विच टू मैनुअल, ठीक है। हमें इस ऑडियंस का कुछ नहीं करना, हमें सीधे आना है कंटेंट टारगेटिंग, हम ये ले रहे हैं टॉपिक के बेस पे, तो मैं करूंगा यहाँ पे टॉपिक, और यहाँ पे देखो आपको ऑप्शंस बड़े सारे टॉपिक्स लिस्टेड हैं। यहाँ पे देखो आपके पास फिटनेस होगा कहीं, देखो हेल्थ है, और हेल्थ के अंदर देखो कहीं है बॉडी बिल्डिंग, दिख जाएगी कहीं ना कहीं आपको।
स्पोर्ट्स, ट्रेवल, एक बार स्टार्टिंग से देखते हैं, arts, auto, beauty and fitness इसके अंदर होगा कहीं। हाँ, ब्यूटी एंड फिटनेस है ना, इसके अंदर जाओ और फिटनेस के अंदर जाओ, देखो यहाँ पे ले लो body building, fitness equipment, fitness instruction, gym and health clubs, right. तो ये सारे ऑप्शन ले लिए मैंने। और टारगेट एक्सपेंशन को ऑफ कर देना है। टारगेट एक्सपेंशन अगर आप अनेबल कर दोगे तो गूगल आपकी टारगेटिंग अपने आप एक्सपेंड कर सकता है ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचने के लिए। एड ग्रुप बिड हमने सीपीएम लिया था, तो गूगल पूछ रहा है हजार लोगों तक पहुंचाने के लिए आप कितने पैसे खर्च करना चाहते हो, तो उसे मैंने लिया तीन सौ कि हजार लोगों को दिखाने के लिए मैं तीन सौ रुपए खर्च करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे मैंने ले लिया तीन सौ। यहाँ पे गूगल आपको दिखा रहा है कि आप वीकली अवेलेबल इंप्रेशन हैं बारह, और आप अपने बजट के अनुसार आपका सीपीएम रहेगा साठ से डेढ़ सौ और आप सत्तर से डेढ़ सौ, सत्तर हजार से डेढ़ लाख लोगों तक पहुंच सकते हो। इस पे आपको ज्यादातर ज्यादा ध्यान नहीं देना, मोस्ट ऑफ द केसेस में ये सही नहीं होता, तो इस पे आपको ज्यादा गौर नहीं करना है। देन नेक्स्ट ऑप्शन है क्रिएट योर एड, इसे हमने क्लिक किया और देखो इसको हम रिस्पॉन्सिव नहीं बना रहे, हम बना रहे हैं नॉर्मल एड, बैनर एड। तो अपलोड डिस्प्ले एड, देन आपने यहाँ पे अपना यूआरएल लिखा, तो यहाँ पे मैंने यूआरएल लिख दिया अपना, और then choose files to upload. तो यहाँ पे मैंने किया चूज फाइल्स टू अपलोड, ये सारे बैनर बना रखे हैं मैंने और इसे मैंने कर लिया क्लिक, सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। ये आगे सारे बैनर और इसे कर दिया आपने क्रिएट टू कैंपेन और कंटिन्यू टू कैंपेन, ठीक है। ये आ गया और आप वापस चले गए और आप गए कैंपेन्स के अंदर। ये रहा मेरा कैंपेन प्रोटीन, ठीक है, ये रहा टॉपिक्स, ठीक है। ये एड ग्रुप बना हुआ है टॉपिक्स, हमें नया एड ग्रुप बनाना है बेस्ड ऑन प्लेसमेंट। प्लेसमेंट मतलब मैं किस वेबसाइट पे, किस ऐप पे, किस वीडियो पे अपना बैनर दिखाना चाहता हूं, दैट इज कॉल्ड प्लेसमेंट। तो वापस मैं आया, अब मुझे नया एड ग्रुप बनाना है, तो मैं सिंपल करूंगा क्या, इसी को मैं करता हूं कॉपी टॉपिक्स वाले को और इसे मैंने किया पेस्ट और डन और देन पेस्ट, ठीक है, बिल्कुल ही सिंपल। अब इसी का एक डुप्लीकेट बन जाएगा। मुझे क्या करना होगा, मुझे बस इसके अंदर जाके टारगेटिंग चेंज करनी होगी, राइट। तो इसको मुझे कैसे टारगेट करना था, बेस्ड ऑन प्लेसमेंट। तो ये आ गया टॉपिक्स टू। तो पहले तो इसका नाम चेंज करके कर देता हूं मैं प्लेसमेंट। पहले देखो मैंने टारगेटिंग क्या की हुई थी, टॉपिक्स के बेस्ड पे, तो इसके अंदर भी टॉपिक्स के बेस्ड पे टारगेटिंग होगी। तो पहले तो मैं वो जाके रिमूव करूंगा। तो मैं जाऊंगा यहाँ पे टॉपिक्स देख रहे हो आप, इस टॉपिक्स पे जाऊंगा और देखो ये हो रखी है टारगेटिंग, तो इसको मैं कर दूंगा पहले रिमूव। तो इसको मैंने किया यहां से रिमूव, रिमूव हो गए। देन मैं जाऊंगा प्लेसमेंट पे, ये रहा प्लेसमेंट। देन मैं गया प्लेसमेंट पे और एड प्लेसमेंट, ठीक है, यहां से मैंने किया एड प्लेसमेंट, और एड प्लेसमेंट में जाके आप कहां अपनी एड दिखाना चाहते हो, तो मैं दिखाना चाहता हूं बॉडी बिल्डिंग से रिलेटेड। देखो कहां कहां एड दिखा सकते हो, तो आप दिखा सकते हो वेबसाइट पे, YouTube चैनल पे, वीडियोस पे, apps पे और ऐप कैटेगरीज पे, है ना। तो मैं करता हूं बॉडी बिल्डिंग यहाँ पे सर्च। अब इससे रिलेटेड जो भी websites हैं वहां पे मैं एड दिखाना चाहता हूँ, तो मैं गया websites के ऊपर और यहां से मैंने सेलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया। Fitness and power, muscle and fitness, breaking muscle, oxygen Mac, 10 ads, old school trainer, generation, lift vault, bar band, wiki how fitness, king of the gym, gym guider, ठीक है। ये सारी वेबसाइट सेलेक्ट कर ली मैंने जहां पे मेरी एड दिखेगी। इसके अलावा मैं YouTube चैनल्स भी सेलेक्ट कर सकता हूं जहां मैं एड दिखाना चाहता हूं। तो इसे मैंने ले लिया body building, body building workout. अब यहां मेरे बैनर्स दिखेंगे, ठीक है। ऐसे ही मैं वीडियोस भी सेलेक्ट कर सकता हूं और देन मैंने इसको किया सेव, ठीक है। बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा सिंपल। तो अब मेरे दो एड ग्रुप बन गए। पहले के अंदर मैं टारगेट कर रहा हूं किसके बेस पे, तो मैं पहले के अंदर टारगेट कर रहा हूं टॉपिक्स के बेस पे, और दूसरे के अंदर मैं टारगेट कर रहा हूं बेस्ड ऑन प्लेसमेंट, ठीक है। अब तीसरी चीज क्या है, custom intent. Custom intent is मैं क्या कर सकता हूं, लोगों के इंटरेस्ट के बेसिस पे एक ऑडियंस बना सकता हूं, ठीक है। बहुत ही सिंपल। तो उसके लिए सबसे पहले मैं क्या करूंगा, अपने एग्जिस्टिंग एड ग्रुप को कॉपी करूंगा। तो यहां से मैंने एग्जिस्टिंग एड ग्रुप को किया कॉपी और इसको मैंने किया यहाँ पे पेस्ट और यहां से मैंने किया इसको पेस्ट। पेस्ट हो गया। ये रहा नाम प्लेसमेंट टू, तो इसको सबसे पहले नाम चेंज करके कर दो कस्टम इंटेंट और इसको कर दो सेव, राइट। अब जाओ कस्टम इंटेंट को क्लिक करो। अब इसको देखो, इसको ये पहले प्लेसमेंट था, है ना, तो इधर प्लेसमेंट पे जाओ और प्लेसमेंट यहां से सारे सेलेक्ट करो और यहां जाके सारे प्लेसमेंट रिमूव करो, ठीक है। बहुत ही सिंपल। अब प्लेसमेंट रिमूव हो गए। अब जाओ कहां पे, ऑडियंसेस पे, राइट। अब गए ऑडियंसेस पे और ऑडियंसेस पे जाके आपने किया ऐड ऑडियंस और ऐड ऑडियंस में जाके आप गए ब्राउज पे और देखो यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है in market life events and custom intent. तो आपने इसे क्लिक किया और न्यू कस्टम इंटेंट ऑडियंस आपने बनाई और यहाँ पे आपने ऑडियंस का नाम लिख दिया कस्टम इंटेंट, ठीक है। अब आप यहाँ पे अपने कीवर्ड और यूआरएल लिख सकते हो, ठीक है। तो सपोज मेरा कीवर्ड क्या है, बॉडी बिल्डिंग। अब google देखो इधर मुझे कुछ सजेस्ट करेगा, देखो अभी नहीं आ रहा, तो मैं एक काम करता हूं, देखो आ रहा है ना टॉप बॉडी बिल्डिंग websites, यहां जाते हैं और यहाँ से इनके उठाओ नाम। अब गूगल क्या करेगा, ऐसे लोग जिनका इन सारी चीजों में इंटरेस्ट है उसे मेरी ऐड दिखाएगा, डिस्प्ले ऐड, ठीक है जी। और यहाँ पे जाओ मसल एंड, uh, फिटनेस पेस्ट कर दो, और फ्लेक्स ऑनलाइन ये ले लो, मसल और डेवलपमेंट ये ले लो, मसल फॉर लाइफ ये ले लो, और, uh, फीमेल मसल ये ले लो। यहाँ से आप देख लो ऑडियंस साइज, गूगल आपको ऑडियंस साइज भी यहाँ पे बताएगा कि आप का-, कितने लोगों तक पहुँच सकते हो, 100 से 500 मिलियन, राइट। अब इधर आ जाओ आइडियाज पे, अभी देखो कोई आइडियाज नहीं आ रहे, गूगल आपको आइडियाज भी देता है। तो इलीट लेफ्ट्स ये ले लो, ठीक है, वापस आओ और ले लो, राइट। अब ये है, इसमें आप और ले सकते हो, और इसे मैंने कर दिया क्रिएट, बहुत ही सिंपल, ये आ गया कस्टम इंटेंट, और इसे कर दिया मैंने सेव, बहुत ही आसान, राइट। तो अब मैंने एक कैंपेन बनाया, उसके अंदर 3 एड ग्रुप बनाए। तो यहाँ पे अगर मैं जाऊँ वापस इसे क्लिक करूँ कैंपेन को और इधर जाऊँ एड ग्रुप पे, तो आप देख सकते हो 3 एड ग्रुप मैंने बना लिए और इन तीनों के अंदर ads हैं। अब अगर इनके अंदर आप और एड और ads ऐड करना चाहते हो तो ये प्लस को क्लिक करो और अपलोड डिस्प्ले ads, और आप यूआरएल डाल के जो भी बैनर्स हैं अपने आप अपलोड कर सकते हो, ठीक है जी। तो ऐसे आप डिस्प्ले ads बना सकते हो फ्रॉम स्टार्ट टू स्क्रैच। अभी ये जो हमने डिस्प्ले ऐड बनाई इसमें मैंने रीमार्केटिंग वाला नहीं बनाया, राइट। तो अगले लेसन में मैं आपको सिखा दूँगा कि कैसे आप रीमार्केटिंग वाली डिस्प्ले ads बना सकते हो। रीमार्केटिंग मींस कोई आपकी वेबसाइट पे एक बार आए और आप उसे बार-बार ऐड दिखाना चाहते हो, तो वो वाले रीमार्केटिंग डिस्प्ले ads आप कैसे बना, बना सकते हो, ठीक है। Thank you so much for watching this lesson.